subhash chandra bose kahaniya bhag 1 देशभक्त सर्वोपरि। मित्रों में बैठे बैठे यूं ही बात हो रही थी, बड़ा होकर कौन क्या बनेगा। एक मित्र ने कहा, मैं बड़ा होकर छोटा मोटा काम कर लूंगा। जानने की इच्छा हुई कि यह छोटा मोटा काम क्या होता है। पूछने पर मित्र ने बताया, जैसे चाय पकौड़े बेचना, सब्जी फल की दुकान लगाना आदि। मेरे घर पर कभी इस प्रकार के कामों के विषय में चर्चा नहीं होती थी। बड़े भैया और पिताजी सदैव शाम को बैठक में देशभक्ति की कहानी सुनाया करते। घर के बच्चों को प्रेरित करते कि वो पढ़ लिख कर देश के लिए कार्य करें। वो इंजीनियर, डॉक्टर, वकील, मजिस्ट्रेट और आईएएस, आईपीएस बने। मैंने भी निश्चय किया था, मैं बड़ा होकर आईए ऑफिसर बनूंगा। भारतीय सिविल सर्विस की परीक्षा में सफलता प्राप्त कर लूंगा। मैं किसी छोटे मोटे काम को करने के लिए नहीं बना हूँ। यह दृढ़ निश्चय मेरा अटल है। पिता और भाई के कहने से मैंने ही भारतीय सिविल सर्विस परीक्षा को सफलतापूर्वक उत्तीर्ण किया। लोगों की नज़र में यह सबसे बड़ा पद होता था। इस पद को मैंने हंसते हंसते त्याग दिया। इस पद पर रहते हुए मुझे अंग्रेजों के अधीन कार्य करना था। वह मेरे देश को लूटने पर आमादा थे। मेरी मातृभूमि को दोनों हाथों से लूट रहे थे। इसलिए देशभक्ति के लिए मैंने इस पद पर स्वयं को स्वीकार नहीं किया। मैं ही वह सुभाष था जिसे लोग subhash chandra bose के नाम से जानते हैं।